अगली सार रिलीज होने वाली इन फिल्मों का दर्शक को है शित्त से इंतिजार कुरोना ने तोड़ी थी बॉलिवुड की कमर लेकिन कहते हैं न सबर कभल होता है मीठा फिल्मों की शोकी नब हो जाया खुश नया साल लेकर आएगा नई कहानिया कुरोना महामारी में जतना परिशान आमाद में हुआ उतना ही असर बॉलिवुड की कलाकारों पर पड़ा आम इनसान तो जैसे तैसे सीधा हो गया लेकिन बॉलिवुड में ऐसी तबाही आई कि दो साल लग गए समहलने में कोविड के बाद से इस साल से इंडस्ट्री ने दुबारा से काम करना शिरू किया इस साल कई फिल्में रिलीज हुई लेकिन ज्यादा तर फिल्में बॉक्स ओफिस पर फिसद्डी रही वही कुछ फिल्मों ने ताबर तोड बिजनस भी किया इसके साथ बॉलिवुद में बैकॉट का असर काफी ज्यादा देखा गया लेकिन एक बार फिर से फिल्फॉम में फिल्म इंडस्ट्री नजर आ रही है दर्शकों के मन रुणचन के लिए तयार है आईए जानते हैं 2023 में रिलीज होने वाली कौन सी फिल्मे है अब साल खत्म होने की ओर है फैंस अगले साल रिलीज होने वाले फिल्मों के लिए तयार है आईए जानते हैं उन बड़े फिल्मों के लाँ जिने 2023 में रिलीज किया जाएगा और जिसके लिए दर्शक बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है पहली फिल्म है शारू खान दिपिका पादुकौन और जॉन अब्राहम में स्टार फिल्म पठान S.R. के कॉमबैक फिल्म है फैंस इसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है ये फिल्म 25 जनवरी 2023 से थीटर में देखी जा सकेगी जोके साल की सबसे बड़े फिल्म होगी रितिक रोशुन दिपिका पादुकौन के फिल्म फाइटर को सिधारधान अंटरेक्ट कर रहे है ये फिल्म अभी भी बन रही है फिल्हाल इसके रिलीस डेट के लिए कोई कन्फरमेशन नहीं है कई साल बात करन जोहर अपनी कुरसी समभाल रहे हैं उनके फिल्म रोक्यो रानी के प्रेम कहानी 28 अप्रिल 2023 को रिलीस कर दी जाएगी फिल्म में रनवीर सिंग आलिया भट एक साथ नजर आएंगे तो ही इस फिल्म में धर्मिंद और जयाबच्चिन भी एहम भूमिका में नजर आएंगे ये फिल्म में लोगों के दिलों पर रिवाज करीगी लोग कयास लगा रहे हैं सल्मान खान और काट्रिना कैफ की जोड़ी तो पॉपिलर है वैसी ही इनके फिल्म में भी पॉपिलर होने वाली है क्योंकि ये दोनों एक साथ नजर आएंगे टाइगर 3 में जो 2023 में रिलीस की जाएगी जो की टाइगर का पार्ट 3 होगी वही बात करें प्रभास और किर्ति सेनाउन की तो प्रभास किर्ति सेनाउन और सैफ अली खान स्टार फिल्म आदी पुरुष जून 2023 में रिलीस की जाएगी फिल्म के ट्रिलर रॉंच के बाद ही इसे कई विवादों में घिरा पाया गया इसके बार रिलीस डेट पर भी बहुत सारी बाते सामने आई हलांकि अभी तक पुस्टी नहीं हो पाई है लेकिन बार-बार रिलीस डेट को चेंज किया जा रहा है कभी कोई कह रहा है फ्लॉप होने के वज़ह से बार-बार डेट को आके पीचे किया जा रहा है पर कुछ कमाल नहीं कर पाई जिसकी वजह से दर्शक थोड़े निराश है